हेलो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्त एंड होस्ट डॉक्टर राज एक बार फिर अपने चैनल परलवाइन ग्यान में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसा कि आपको थम्नेल से क्लियर ही हो गया होगा कि आज हम किस टॉपिक के उपर बात करने जा रहे हैं आज का टॉपिक बड़ा ही इंटरस्टिंग है विदाउट स्किप आप पूरा वीडियो देखिए अगर आपने वीडियो बीच में स्किप किया तो आपको नॉलिज के साथ साथ आपके पैसे का भी लोस हो सकता है क्योंकि ये वीडियो और इसका जो टॉपिक है वो सिर्फ औ अब हम बात करते हैं कि परलवाइन जो सौफ्ट्वेर है वो अभी सिस्टम में एक नया अपग्रेड लेकर आने वाला है रोयल्टी का रोयल्टी का एक सेग्मेंट इसके अंदर अटैच करने वाला है लेकिन बहुत से लोगों के दिमाग में एक क्वेस्टन चल रहा है कि यह रोयल्टी देगा कहा से क्योंकि जितना भी हम सिस्टम में इन्वेस्ट करते हैं सिस्टम में अपना पैसा लगाते हैं अपना चाहे वो रिजिस्टेशन के ऊपर हो चाहे अपग्रेडेशन के ऊपर हो उस पैसे को सिस्टम परल से लेकर रुबी तक हर स्टैप पर परसंट डिस्टिब्यूट कर देता है, जब भी हम परल बनते हैं, तो 30 डॉलर को डिस्टिब्यूट कर देता है, जब हम कोरल बनते हैं, तो 20 हमारे ओटपूल में जाता है, 20 हमारे से उपर जो कोरल है, उसके पास जाता है, onyx करते हैं तो उसका भी 50% quards करते हैं उसका भी amethyst का, topaz का ruby का हर level का 50% तो हमारे pool में और 50% उपर वाले upper team को अपलाइन को जाता है तो system के पास ऐसी कौम सी छड़ी है कहां से देगा यह सवाल खड़ा होता है तो क्या इस condition में system हमसे पैसा लेगा royalty देने के लिए क्या लगता है आपको क्या वो हमसे ही पैसा लेकर royalty देगा मेरी इस line का answer तो system पहले ही दे चुका है कि system आपको royalty देगा और वो भी lifetime clear ऐसा तो है ने कि system ने हमसे थोड़ा सा पैसा लिया और उसी को वो हमें lifetime दे तो lifetime उसके पास ऐसा कौन सा जदू की छड़ी है कौन सा रुपयों का पेड़ है जिसे वो जाड़ कर हमें पैसा देगा वही तो हमें जानना है तो दोस्तो ध्यान से सुनिए आज का जो फस्ट टॉपिक है फस्ट पॉइंट है इसके अंदर वो कि इसके पास और कौन सा source of income है जहां से यह सोच रहे है रॉल्टी दूम है सबसे पहला आता है कि सिस्टम के पास डेली का हर रोज सिस्टम के पास बारा सो से पंदरा सो डीपी अड़ सेंस का आता है जी हां परलवाइन की साइट के उपर जो एड़ चलती है वहां से यूट्यूब या गूगल या फेस्बुक जहां भी इसकी एड़ चलती है जो भी इसकी साइट है वहां पर जो एड़ चलती है वहां से इसको परलवाइन को डेली का बारा सो से पंदरा सो डीपी अड़ से income होता है first income जहां से ये दे सकता है ये clear है कि ये हमसे पैसा नहीं लेगा जी हां royalty के लिए हमसे पैसा नहीं लेगा royalty का मतलब ही क्या होता है कि system अपने खुद के turnover में से देगा clear second जो data इस्तेमाल होता है परल्वाइन की site के उपर जो data इस्तेमाल होता है उसमें से total जितना data हम लोग परल्वाइन की site के उपर जाकर waste करते हैं use करते हैं खराब करते हैं उसका 70% income 75% income परल्वाइन को होगी क्योंकि आप जानते हैं कि internet का और software का worldwide agreement है कि जो भी data YouTube या internet के उपर जिस भी site या जिस भी software के उपर खर्च होगा हम जिस भी software के उपर जाकर या जिस भी site के उपर जाकर अपना data खर्च करते हैं उस use हुए data का 75% उस site या software को मिलता है और 25% service provider को जैसे Jio, Vodafone, Airtel इस तरह से तो पहला जो source है परल्वाइन की income का कि 1200 से 1500 DP इसको daily का AdSense का आ रहा है प्लस में जो data इसकी site के उपर हो रहा है उस 100% data में से 75% data की income इनको होती है परल्वाइन को होती है वहां से भी यह दे सकता है थर्ड जो point निकल कर आता है कि जब भी हमारी downline में जब भी कोई अपने आपको upgrade करता है coral में, pearl में, coral, onyx, quads, amethyst, topaz, ruby जब भी वो अपने आपको अपना level बढ़ाता है तो वो system को कुछ amount देता है जिस amount में से 50% उसके खुद के pool में चला जाता है और 50% upline के पास चला जाता है जो उस rank पर होती है अगर उसकी upline उस rank पर नहीं है तो वो पैसा mint की growth में चला जाता है वो dp mint की growth में चले जाते हैं अब mint को तो इन्होंने बंद कर दिया तो वो पैसा भी कठा हो गया वो dp भी कठे हो गए यानि अपडेट अपग्रेड के दोरान जो flash out होता है dp वो dp भी कठा हो जाता है system के पास अब system के पास तीन source of income है जहां से ये आपको royalty दे सकता है first adsense जो इनको income आ रही है वहां से second जो data इस्तेमाल हो रहा है site के ओपर वहां से third जी हां third जो upgrade flash होती है वहां से ये तीन source है जहां से system हमें royalty दे सकता है बाकी last and final decision तो system का ही होगा कि वो कहां से कैसे क्या दे रहा है but according to my knowledge system हमसे कोई पैसा नहीं लेगा क्योंकि इसके पीछे logic है वो पैसा लेने के बाद मालीजे हम कितना amount दे देंगे उने 100 dollar 200 dollar उस 200 dollar में वो हमें lifetime कैसे दे सकता है नहीं दे सकता और system ने clear किया है कि वो हमें एक अच्छी royalty देगा और lifetime देगा तो lifetime के लिए तो रोयल्टी जो देनी है उसकी income का भी source होना चाहिए तो दोस्तों अगर आपको इससे related कोई भी जानकारी चाहिए तो आप comment section में comment करके पूछ सकते हैं जै हिन्द जै भारत जै परलवाइन आप